ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन मुंबई से हूँ और आज हम स्वास्थ्य के बारे में जानेंगे। ऐसे कहते हैं कि स्वास्थ्य अगर अच्छा है तो ही हम जीवन का आनंद ले सकते हैं। पहला सुख जो शास्त्रों में कहा गया है वो है निरोगी काया। आपके पास सब कुछ है, लेकिन अगर स्वास्थ्य नहीं है तो सब कुछ होते हुए भी नहीं है। लेकिन बहुत लोगों की स्वास्थ्य के बारे में बहुत सारी मान्यताएँ हैं। उसमें से एक प्रमुख मान्यता यह है कि अगर मुझे कोई बीमारी नहीं है, इसका मतलब मैं स्वस्थ हूँ। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो आपको अपनी मान्यताओं के बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि बाहर से व्यक्ति स्वस्थ दिखता है लेकिन हो सकता है अंदर से उसे बीमारी हो। जागतिक स्वास्थ्य संगठन ने स्वास्थ्य की जो व्याख्या दी है वो बहुत परिपूर्ण है। डब्ल्यू एच ओ या जागतिक स्वास्थ्य संगठन कहता है कि संपूर्ण स्वास्थ्य माना ये नहीं कि मुझे कोई बीमारी नहीं है, परंतु संपूर्ण स्वास्थ्य माना चार डायमेंशंस होते हैं, उन सब में स्वस्थ होना ज़रूरी है। तो कौन से कौन से चार बातें हैं, डायमेंशंस है? तो एक है शारीरिक स्वास्थ्य, दूसरा है मानसिक स्वास्थ्य, तीसरा है सामाजिक स्वास्थ्य और चौथा है आध्यात्मिक स्वास्थ्य। जब इन चारों ही बातों में हम स्वस्थ हैं तभी हम अपने को स्वस्थ कह सकते हैं। ये जागतिक स्वास्थ्य संगठन कह रहा है। ये वैसे ही हो गया कि जैसे कुर्सी के चार पैर होते हैं, अगर एक पैर भी ठीक नहीं है तो आप संपूर्ण स्वस्थ नहीं रह सकते हैं। तो ये बात हमें ये सिखाती है कि हमको जीवन में संतुलन रखना बहुत ज़रूरी है। एक कॉमन मिस्टेक या गलती जो लोगों से होती है कि धन के पिछाड़ी इतना भागते हैं कि अपने स्वास्थ्य को गंवाते हैं, और जब धन कमा लेते हैं अच्छी तरह से, तब वही धन फिर से स्वास्थ्य प्राप्त करने के लिए खर्चा कर लेते हैं। तो you are back to square one. इसलिए संतुलन बहुत ज़रूरी है। अगर शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा है लेकिन आपका मानसिक और सामाजिक आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं तो भी नहीं चलेगा। आपके मन ठीक है, अच्छा विचार कर रहा है, शरीर भी ठीक है, लेकिन आपके संबंधों में तनाव है तो भी नहीं चलेगा। आपका शरीर ठीक है, मन ठीक है, रिलेशनशिप्स ओके है संबंध, लेकिन आपके जीवन का कोई लक्ष्य नहीं है।
या मीनिंग एंड पर्पस नहीं है तो भी नहीं चलेगा। इसलिए हर स्वास्थ्य का अपने आप में महत्व है और ये चारों ही स्वास्थ्य एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, माना जुड़े हुए हैं, एक का दूसरे के ऊपर प्रभाव आता है। समझो आपका शरीर अच्छा नहीं है तो उसका इफ़ेक्ट मन के ऊपर भी आएगा। किसी को हार्ट की बीमारी है तो वो डिप्रेशन में भी जा सकता है, कैंसर वाला मरीज़ डिप्रेशन में जा सकता है। Vice vice versa is also true. आपके मन के अंदर बीमारी है तो उसका असर शरीर के ऊपर भी आता है। इसलिए ज़्यादातर बीमारियों को हम मनोकायिक बीमारियां कहते हैं या साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स। फिर आजकल और हम देख रहे हैं कि जिस तरह से हम डिजिटल एज में जा रहे हैं तो लोगों से मिलने का वक्त लोगों के पास बहुत कम है, हम मोबाइल में घुसे रहते हैं, तो सामाजिक स्वास्थ्य भी अफेक्ट होता जा रहा है। People are the greatest resources on this planet earth. लोगों से दुआएं लेना, खुशी लेना, हमारे रिश्ते बहुत इम्पॉर्टेंट है। और सबसे इम्पॉर्टेंट आध्यात्मिक स्वास्थ्य, हम ऐसे कहते हैं कि अगर आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा है तो आप बाकी तीनों ही स्वास्थ्य को कंट्रोल कर सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि एनवायरनमेंट में जो टॉक्सिन्स है, जो पॉइजन्स है, इस समय सभी तरफ प्रदूषण है, तो उनसे बचना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर हम आध्यात्मिक स्वास्थ्य हमारा अच्छा है, हम कौन हैं, कहाँ से आए, हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, परमात्मा कौन है, तो हम पूरे विश्व के साथ जुड़ सकते हैं और केवल अपना ही नहीं लेकिन पर्यावरण और दूसरों का भी विचार करने लगते हैं। इसलिए आजकल स्वास्थ्य में पर्यावरण का स्वास्थ्य भी ऐड किया गया है। कुछ लोगों ने आर्थिक स्वास्थ्य को भी ऐड किया है। भावनिक स्वास्थ्य मानसिक स्वास्थ्य का एक हिस्सा है, लेकिन कुछ लोग उसको अलग कर देते हैं। तो स्वास्थ्य की ये सब डायमेंशंस है। मूल मुद्दा यही है कि जीवन में आपको स्वस्थ रहना है तो संतुलन बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे बैलेंस होगा वहाँ पे आपको दुआएं मिलेगी और जहाँ दुआ है वहाँ आनंद की अवस्था रहती है। तो आज से हम ध्यान रखेंगे कि जीवन में हम संतुलन में चलेंगे, केवल शरीर ही नहीं लेकिन मन, संबंध और परमात्मा, इसको भी अपने जीवन में स्वास्थ्य स्थान देंगे ताकि हम संपूर्ण स्वास्थ्य की ओर अपनी यात्रा को पहुंचा सकेंगे। धन्यवाद। ओम शांति।